Hello everyone, welcome back to my channel cook with Rahat. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही चटपटी और टेस्टी ये चना चाट मसालेदार बनाएंगे और नए अंदाज से बनाएंगे। जैसे मैं अपने घर में बनाती हूँ तो बच्चों को सबको ये पसंद आते हैं। तो यहाँ ले लिए मैंने ढाई सौ ग्राम ये चने, इन्हें अच्छे से मैं धो लूँगी तीन से चार पानी में और इसमें पानी डाल के मैं ओवरनाइट इसे ऐसे ही सोक करूँगी। अगर आप दिन में बना रहे हो तो इसमें कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए इसे ज़रूर भिगोएं। तो ये जो पूरे ढाई सौ ग्राम चने हैं ना, मैं पूरे नहीं बनाऊंगी, इसे मैं आगे बताऊंगी कि आधे चनों का मैं क्या करने वाली हूँ। तो यहाँ पानी डाल दिया है मैंने अच्छे से धोकर। अब इसे हम कवर कर देंगे और रात भर के लिए मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो यहाँ कवर कर देते हैं और ऐसे ही इसे छोड़ देते हैं। और देखिए यहाँ अब मैं सुबह को आपको दिखा रही हूँ चने कितने अच्छे से फूल गए हैं, कितना इनका कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें से मैं एक कटोरी चने लूँगी, जो मैंने बताया था कि मैं ये पूरे चने नहीं बनाने वाली हूँ। अब इसे डाल दूँगी एक कटोरी चनों को मैं कुकर के अंदर। और बाकी जो चने हैं क्या करने वाले हैं बाकी के चने का ये बताती हूँ। ये कुकर में ऐड कर दिया है, कुकर को रखते हैं साइड और जो चने हैं इनका हम पानी निकाल देंगे। अब इन चनों का पूरा पानी निकालने के बाद इसे हम करेंगे फ्रीज़। जो बचे हुए चने हैं इसे हम फ्रीज़र में रख देंगे एक ज़िप लॉक पन्नी के अंदर डालकर। आप चाहे तो किसी भी कंटेनर में, किसी डब्बे में डालकर भी इसे फ्रीज़ कर सकते हैं। आप इसे इस तरीके से रख लेंगे तो रमज़ान में या बिना रमज़ान के भी आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला है ये। किसी दिन हमें चने की क्रेविंग होती है कि जल्दी से चने होते हैं भीगे हुए तो हम चने बना लेते हैं, चने चाट, और अब नहीं है तो कैसे बनाएं। तो इस तरीके से अगर आप फ्रीज़र में भिगो कर रख लेंगी तो आप कभी भी इसे बना सकती हैं। तो यहाँ ऐड किया है मैंने आधा चम्मच तेल चनों के ऊपर। चने पे तेल लगाने का मकसद ये है, इसके ऊपर तेल की कोटिंग हो जाएगी तो चने की जो ऊपर की स्किन है वो भी ऐसी चमकदार रहेगी और जो अंदर से है चना वो बदमज़ा बदजायका नहीं होएगा, उसका अंदर का फ्लेवर टेस्ट ऐसे ही रहेगा। और देखिए इस तरीके से भर देंगे और इसे कर लेंगे हम फ्रीज़र में फ्रीज़। कभी भी आप निकालें, आसानी से बनाएं। अगर आप रमज़ान में बना रही हैं तो अगर इसे बॉईल करके रखना चाहती हैं तो दो तीन, दो से तीन दिन का मैं आपको कहूँगी कि आप दो से तीन दिन तक भिगो के चनों को बॉईल करके रख सकती हैं, फिर आसानी से निकाल कर बना सकती हैं। मगर आप इस तरीके से रखेंगी चनों का टेस्ट है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होएगा, बिल्कुल भी बदजायके नहीं होएंगे। तो मेरे पास सबसे बेस्ट तरीका मुझे यही लगता है, क्योंकि भीगे हुए होते हैं तो झट से निकाले और इसे दो सीटी लगा कर गला लिए और आराम से बना लेते हैं। तो देखिए मैंने कुछ और भी यहाँ फ्रीज़ कर रखे हैं डब्बे के अंदर। ये मैंने अभी बीस दिन पहले ही बनाए थे और इसमें से निकाल के मैं दो बार बना भी चुकी हूँ। आप जो बचे थे मैंने इस तरीके से रख दिए थे। ये दिखाने का मकसद आपको यही था कि रमज़ान में आप कैसे अपना काम कम कर सकती हैं।
और देखिए ले लिया है कुकर, इसमें मैं डाल दूँगी फिर से पानी एक गिलास इन्हें बॉईल करने के लिए। अब इसमें डालेंगे हम अपने हिसाब से नमक, कम या ज़्यादा अभी कर सकते हैं आप नमक, या तो टोटल अभी डाल दें या आप आधा डालें, आधा आप मसाला भूनते टाइम भी इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें हम लगा लेंगे तीन से चार सीटी। पहले दो सीटी हम हाई फ्लेम पे लगाएंगे, फिर दो से तीन सीटी हम लो फ्लेम पर लगाएंगे। तो इसे कवर कर देंगे और फ्लेम पर चढ़ा देंगे और इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। ये चने बहुत ज़्यादा जायकेदार और टेस्टी बनते हैं और इस तरीके से आप स्टोर करके रख लेती हैं तो आपका काम भी आसान हो जाता है। तो चने चढ़ा दिए हैं मैंने फ्लेम पर। अब यहाँ ले ली है मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च। आधी प्याज को मैं बारीक चॉप करूँगी, आधी प्याज को हम स्लाइस में काट लेंगे। तो देखिए मैं इस तरीके से काट लूँ, अंदर जो भी हो एक्स्ट्रा निकाल दें और ऊपर का जो ये होता है पार्ट वो भी हटा दें। तो इस तरीके से बारीक बारीक काटेंगे। बारीक बारीक इसलिए काट रहे हैं हम, ये प्याज हम जब सर्व करेंगे उसके ऊपर डालेंगे। तो इसे भी काट लेते हैं और ऐसे ही हम दूसरे प्याज को स्लाइस में काट लेंगे। बस ये मैं आधी प्याज यहाँ लूँगी और इसी तरीके के टमाटर को भी काट लेंगे और हरी मिर्च को भी बारीक काट लेंगे। तो ये मैं काट लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ हरा धनिया, नींबू भी ले लिया है मैंने और ये प्याज को मैंने देखिए एक मोटा काटा है और एक बारीक काटा है। हरी मिर्च भी काट ली है, टमाटर भी काट लिए हैं। अब इसे देख लेते हैं चनों को। देखिए चने मैंने अभी ही चढ़ाए थे, यहाँ चनों में दो सीटी आई हैं और यहाँ छोड़ देते हैं चने। तो देखिए तीसरी सीटी भी आ गई है, फ्लेम को मैंने यहाँ लो कर दिया है। अब इसे ऐसे ही छोड़ते हैं और चलते हैं हम चनों की तैयारी करते हैं। इतने सीटी आती रहेगी, इतने हम मसाला यहाँ तैयार कर लेंगे। तो यहाँ ले लिया मैंने कढ़ाई, इसमें मैं डाल दूँगी दो चम्मच तेल। यहाँ मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। तो इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे हम एक चम्मच ज़ीरा। गर्म हो चुका है तेल तो ज़ीरा ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच ऐड करेंगे यहाँ हींग। हींग से थोड़ा हाजमा हो जाएगा, जो चने हैं वो भी अच्छे से हमें डाइजेस्ट हो जाएंगे, नहीं तो हमें एकदम से गैस भी नहीं लगती है, नुकसान भी दे जाते हैं। हींग ज़रूर डालें इसमें। अब इसे अच्छे से हम ज़ीरा चटक चुका है तो यहाँ प्याज डाल देते हैं जो हमने स्लाइस में काटी थी। आप चाहे तो प्याज को बारीक भी काट सकते हैं, मगर मैं इस तरीके से काट रही हूँ, थोड़ी दिखती हुई प्याज अच्छी लगती है। हल्का सा सॉफ्ट करेंगे, ज़्यादा हम यहाँ प्याज को नहीं पकाएंगे, सिर्फ हल्का सा कलर आ जाए और प्याज हल्की सी सॉफ्ट आ जाए और हल्का सा इसके अंदर कलर आ जाए। तो देखिए फ्लेम को रखेंगे लो, लो फ्लेम पर प्याज को अच्छे से सॉफ्ट करेंगे और पकाएंगे। तो देखिए हल्का सा कलर चेंज लग रहा है मुझे। आप चाहे तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, मगर मैं यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डाल रही हूँ। मैं एक चटनी डाल रही हूँ जिसमें ऑलरेडी मैंने लहसुन पीस रखा है। तो यहाँ डाल दिया है मैंने टमाटर। टमाटर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे प्याज के साथ। और अब यहाँ ऐड कर देंगे हम सबसे पहले नमक, जिससे टमाटर और जो ये प्याज है इसका पानी अच्छे से निकल जाएगा। तो आधा चम्मच मैंने डाला था बॉईल करते टाइम चनों को, और आधा चम्मच मैं अब डाल रही हूँ। तो जो नमक बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, कम होगा तो हम डाल देंगे।
तो इसे भी अच्छे से मिक्स करें। और अब ऐड करेंगे हम यहाँ, अब यहाँ हरी मिर्च भी ऐड कर देते हैं जो हमने काट के रखी थी। मैं आधी डालूँगी और आधी मैं सर्व करते टाइम ऐड करूँगी। और इसमें ऐड करेंगे हम चटनी। इसमें और कोई मसाला मैं ऐसा नहीं डालूँगी, सिर्फ मैं यहाँ लहसुन, ज़ीरा और लाल मिर्च की चटनी मैंने पीस के रख रखी है, वो मैं यहाँ ऐड करूँगी। और इसके अलावा कोई मसाला इसमें नहीं जाएगा। इस दो चम्मच ये चटनी यहाँ ऐड करेंगे और अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। मसाला हम भून लेंगे अच्छे से। तो देखिए अब इसे कवर कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद टमाटर प्याज अच्छे से पक जाएगी और जो चटनी है वो भी अच्छे से भुन जाएगी। फ्लेम को यहाँ लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। बीच बीच में एक दो बार चेक कर लेंगे, इसे चला देंगे। तो यहाँ कवर कर दें और इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। और देखिए अच्छे से भुन चुका है, तेल ऊपर आ चुका है। टमाटर प्याज और जो चटनी है अच्छे से भुन चुकी है। टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं, प्याज भी सॉफ्ट हो गई है। तो एक बार इस तरीके से फ्लेम को मैंने यहाँ मीडियम कर लिया है। मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मैं इन सभी मसालों को भून लूँगी। अब यहाँ डाल देंगे उबले हुए चने। चने मैंने निकाली हैं, अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। मैं अभी आपको चेक कराती हूँ। देखिए चने कितने अच्छे से गल चुके हैं। डाल देते हैं और चनों को कर लेंगे मिक्स। और इन्हें हम जब तक पकाएंगे चनों के अंदर जो थोड़ा बहुत पानी है, मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए और पानी खुश्क हो जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे नींबू, हरा धनिया और चाट मसाला। पहले हम इसे कुछ देर ऐसे ही ढक देंगे, मसाले के साथ चने पक जाएंगे। और देखिए चनों को पकते हुए कम से कम दो मिनट हो गए हैं, अच्छे से पक चुके हैं, तेल बाहर आ चुका है। अब यहाँ ऐड कर देते हैं पहले नींबू। ये आधा नींबू ले रही हूँ, खट्टा आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा डालेंगे हम यहाँ हरा धनिया। हरे धनिया डालने के बाद बहुत अच्छी खुशबू और इसका जायका बढ़ जाता है। अब कर लें मिक्स और इसे करेंगे हम प्लेटिंग। अब पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन्हें हरे धनिया के साथ और नींबू भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो देखिए हमारे चने अच्छे से तैयार हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे चाट मसाला। चाट चाट मसाला डालने के बाद इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा, तो आधा चम्मच चाट मसाला डाल सकते हैं। इसकी वीडियो मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं Cook with rahat पर। तो इसे मिक्स कर लें और करते हैं प्लेटिंग। और देखिए तैयार हो चुके हैं हमारे टेस्टी से मसालेदार चने।
आप इन्हें इस तरीके से बनाएं, एंजॉय करें, रमज़ान के दिन में बनाएं, बिना रमज़ान के बनाएं। आप इसे चावल के साथ खाएं, आप इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं। बहुत चटपटे और मसालेदार लगते हैं इस तरीके से चने। जो हमने लहसुन की चटनी डाली है ना, उसी में इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा आता है और उसी से ये चने बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये मैंने तो बना लिए हैं, हरी मिर्च, प्याज और हरा धनिया सर्व कर दिया है इसके ऊपर। आप भी बनाएं, इंजॉय करें, अपने परिवार को ज़रूर बना के खिलाएं इस रमज़ान। मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, अपने कमेंट, अपने राय वहाँ दे सकते हैं। मेरी वीडियो देखने के लिए मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।